करौंदा एक ऐसी फसल है जो आपको खेत की सुरक्षा के साथ साथ बिना किसी अतिरिक्त लागत के एक अच्छी आमदनी दे सकती है। अगर आप करौंदे की बागवानी करते हैं तो बहुत ही अच्छा है। इसके अतिरिक्त अगर आप इसकी अपनी खेत के चारों तरफ बाड़ भी लगाते हैं तो यह आपको अतिरिक्त आमदनी का एक अच्छा स्रोत है। आपकी अतिरिक्त आमदनी बिना किसी लागत के, बिना किसी अतिरिक्त मेहनत के यह आपको अन्य फसलों के साथ साथ में आमदनी भी देगा।
करौंदा की कुछ ऐसी ही उन्नत किस्में हैं जिन्हें आप लगाकर अपनी या तो बागवानी की शुरुआत कर सकते हैं या फिर अपनी खेत की जो चार दीवारी या मेड़बंदी या बाड़ कहते हैं उसको भी कर सकते हैं। करौंदा की जो मुख्य उन्नत किस्में हैं उनमें है एक तो पंत मनोहर है, पंत सुदर्शन है, पंत स्वर्णा है और नेटल प्लम भी है। ये कुछ किस्में हैं जिनसे आप अच्छा उत्पादन ले सकते हैं और अच्छा अर्निंग का ज़रिया इसको बना सकते हैं। करौंदा पर अभी फूल आ रहा है और ये फूल अधिक से अधिक फलों में परिवर्तित हो, अधिक से अधिक उत्पादन हो, तो इसके लिए अभी हम इस समय करौंदा की किस तरह से देखभाल करें, किन बातों का ध्यान रखें और क्या-क्या काम करें जिससे कि हमारे करौंदा पर यह फूल ज़्यादा से ज़्यादा रुके। आज हम इसी विषय पर बात करेंगे कि हम ऐसे कौन से काम करें जिससे कि हमारा जो ये फूल है वह फलों में परिवर्तित हो और यह गिरे नहीं। ज़्यादातर किसान भाइयों के साथ में समस्या रहती है कि उनके करौंदे पर फूल तो बहुत अच्छी मात्रा में आता है, लेकिन फल उतनी मात्रा में या उत्पादन उस मात्रा में नहीं मिल पाता जिस मात्रा में फूल आया हुआ होता है। तो ऐसे समय में सबसे बड़ी बात ये है, हमें ध्यान देने वाली बात ये है कि वैसे तो करौंदे को बहुत अधिक पानी की आवश्यकता नहीं होती है और अधिकतर किसान पानी नहीं भी देते हैं, लेकिन फिर भी अगर आपके करौंदे पर फूल आया हुआ है तो इस समय आप पानी देने से बचें। जब तक फूल है आप करौंदे को पानी नहीं दें। जब यह फूल फलों में परिवर्तित हो जाए, फल बन जाए, उसके बाद आप, आप अपने करौंदे की सिंचाई करें। इस समय एक समस्या और आती है, आपने अधिकतर देखा होगा कि कुछ रस चूसक जो कीट होते हैं वह पौधे पर या पेड़ पर आ जाते हैं और जो फूल होते हैं उनका रस चूसकर फूल को ख़राब कर देते हैं, जिससे कि आगे का जो उत्पादन होता है वो प्रभावित होता है। तो ऐसे में उन रस चूसक कीटों को मारने के लिए या उनका भगाने के लिए आप कीटनाशक का इस समय प्रयोग ना करें, क्योंकि इस समय जो फूल है उस पर कीटनाशक का प्रयोग करना सही नहीं रहता है। इसके लिए आप जो है प्लानोफिक्स करके एक टेक्निकल आता है, उसका प्रयोग कर सकते हैं। यह फूल को अधिक से अधिक कलियों में परिवर्तित करता है, कलियों को फलों में और फलों को और अच्छी मात्रा में अच्छे से उत्पादन में परिवर्तित करता है। इसलिए आप इसका प्लानोफिक्स का प्रयोग अपनी फसल पर छिड़काव द्वारा कर सकते हैं। इसकी जो मात्रा है, आप जो पंद्रह लीटर पानी लें और पंद्रह लीटर पानी में तीन एम एल उसका प्रयोग कर सकते हैं। पाँच लीटर पानी में आप एक एम एल का, इस तरह से पंद्रह लीटर पानी में आप तीन एम एल का प्रयोग करके इसकी अपनी फसल पर इसका छिड़काव कर सकते हैं। इससे आपका जो फल है अच्छी मात्रा में आएगा, फूल है फूल रुकेगा और जो रस चूसक की समस्या है काफ़ी हद तक वह रुक जाएगी। लेकिन आप इन हालातों में कीटनाशक का प्रयोग करने से बचें, इससे आपका उत्पादन भी प्रभावित हो सकता है। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो निश्चित तौर पर जो आपकी करौंदे की फसल है अच्छी रहेगी, आपको उत्पादन अच्छा मिलेगा और आप उस उत्पादन का अच्छा बाज़ार भाव भी ले पाएंगे। इसके साथ ही साथ में इस समय अपने पेड़ों की कटाई छटाई बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि इस समय यह फूल आने का समय है। अगर आपको अपनी कटाई छटाई करनी है तो यह अक्टूबर के बाद ही करें। इस समय बिल्कुल भी अपने पेड़ों की कटाई छटाई न करें, इससे बचें, क्योंकि अभी क्या है जो फूल आ रहा है और यह फूल जाके आगे फलों में परिवर्तित होगा। अभी जो फूल है उसको आप डेढ़ से दो महीने बाद फलों के रूप में उसकी तुड़ाई कर सकते हैं। ये छोटी-छोटी बातें हैं, इन बातों को ध्यान में रखकर अगर आप अपने करौंदे की देखभाल करते हैं तो निश्चित तौर पर आप अपनी फसल से अच्छा उत्पादन ले पाएंगे और आपको इसकी अच्छी कीमत, अच्छी बाज़ार भाव मिलेगा। तो मिलते हैं फिर से किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।